कहते हैं स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल, स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल, अरे स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल, सॉरी करने का मौका एग्जाम में नहीं होता है, हैं? हाँ, सॉरी सॉरी क्या करते हैं। A straight horizontal conducting rod of length 0.45 metre, क्या दिया गया है? एल, एल दिया गया है 0.45 मीटर। क्या निकाला हमको नहीं मालूम, जो गिवन है नोट करते रहो, अपने आप निकल आएगा। एंड मास 60 ग्राम, मास दिया है 60 ग्राम, बोले तो ten power minus three K G. Is suspended by two vertical wires at it, its ends. एक वर्टिकल वायर से टकरा जो है टांग दिया गया। A current of 5 ampere is setup, I दिया गया है 5 ampere. A current of 5 ampere is setup in the rod through the wire. ठीक है, तो पहला पार्ट आपसे कह ही रहे हैं कि what magnetic field should be setup normal to the conductor. Magnetic field कितना इसमें सेटअप किया जाए conductor in order to the tension in the wire is zero, wire पे टेंशन जीरो हो। देखिए ध्यान से, अभी हमको नहीं मालूम, कुछ भी नहीं मालूम। गांव के लोग जो बिलोंग करते हों वो अर्गनी जानते होंगे, अगर किसी ने सुना हो तो। नहीं जानते हो, बोले हम तो शहर के लोग हैं, गांव जाते हैं तो गांव वाले से बात ही नहीं करते, तो हम तो शहर के लोग हैं, हम गांव वाले से काहे बात करें। और नहीं जानते हो अर्गनी, नहीं जानते हो कि मैं हिंदी में बता देता हूँ, वैसे अर्गनी हिंदी ही है और शुद्ध हिंदी में बता देता हूँ। एक डंडा, एक लाठी ले, लाठी तो जानते होगे ना, खाए भी <laughs> लाठी जानते हो, छोटी डंडी बड़ा डंडा लाठी होता है। एक बांस जो होता है, बांस, बांस के एंड को रस्सी में बांधा और रस्सी को ऐसे ऊपर छत पे जाके कहीं या कहीं पे बांध दिया, तो बांस लटका रहेगा ना ऐसे, उसको अर्गनी कहते हैं। क्या कहते हैं? अर्गनी। उसका नहीं, गांव में कहा जाता है। और उसका यूज़ क्या होता है? एक तो भाई लटकने के काम में आता है, हाइट बढ़ाने के लिए, वो अब वहाँ के लोग बिना लटके ही हाइट बढ़ जाती है, यहाँ के लोग लटकते हैं तब भी हम जैसे हाइट के रह जाते हैं। ज़्यादातर उसमें कपड़े उपड़े टांगने के काम में आता है, या क-, कुछ लोग बाद में जो भुट्टे होते हैं, भुट्टा होता है ना, भुट्टा, अच्छा कॉर्न, कॉर्न का डंड क्या कहेंगे, कॉर्न विद होल कॉर्न <laughs> क्या कहेंगे? अब कॉर्न कहेंगे तो कॉर्न फ्लैग जानते हैं, वो कॉर्न वो होता है मकई की जो, अरे जो भुट्टे में होता है उसको क्या हिंदी में कॉर्न तो नहीं कहते, कॉर्न स्टिक विद कॉर्न क्या कहेंगे, जो भी होता ठीक है। उसके <laughs> उसका जो कवर होता है ना, कवर को खोल देते हैं और दो के कॉर्न के कवर को बांध के ऐसे लटका देते हैं, तो ऐसे बहुत सारे भुट्टे लटके रहते हैं, उसके दो फैदे सूख भी जाते हैं और लटके भी रहते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के ऐसी अर्गनी यहाँ पर है। तो देखिए ये एक रॉड है, ये एक रॉड है ए बी, जिसकी लेंथ कितनी है 45 मीटर है, यानी कि 0.45 एल मीटर की ये लेंथ है। और फिलहाल एल यहाँ शो नहीं करेंगे वरना ये जगह ज़्यादा लेगा, आप समझिए इसमें लेंथ दी हुई है। और इसका वेट 60 ग्राम है, तो इसका वेट नीचे की ओर काम करेगा। अब ये कहोगे तो दिया नहीं गया, ये तो नहीं दिया गया है कि वेट नीचे काम करेगा, तो ये अंडरस्टूड है, ठीक है। और इसको ऊपर कहीं दो स्ट्रिंग के द्वारा ऐसे बाँध दिया गया है, ऐसे यहाँ पर एक सपोर्ट लगा दिया गया है, उन सपोर्ट से ये स्ट्रिंग, अब ये नहीं कहना उसकी हाइट कम इसकी हाइट ज़्यादा है, वो अब समझ लो बराबर है, ठीक है, यहाँ कोई नाप के नहीं हम कर रहे हैं। तो अगर यहाँ बांधा है तो यहाँ टेंशन भाई साहब इधर, यहाँ टेंशन ऊपर की ओर एक्ट करेगा। देखो टेंशन की डायरेक्शन होती है, जिस जगह आपको टेंशन निकालना है उस जगह से अपोजिट टेंशन काम करता है। इधर टेंशन इधर लगेगा, ऊपर टेंशन नीचे लगेगा, ये टेंशन काम करता है। तो इसका मतलब ये कह रहे हैं कि भाई टेंशन ना लगे, तो टेंशन ना लगे उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए जो मैग्नेटिक फोर्स होगा उसकी डायरेक्शन किधर होनी चाहिए, ये मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन होनी चाहिए, ठीक है। जैसे पिक्चरों में देखा होगा हीरोइन लटक जाती है उससे वो फांसी लगा के, हीरो ऐसे मरना नहीं मरना नहीं मरना नहीं ऐसे उठाता है, ठीक है, वो लात मारती हट, वो उतार रहे हैं डब्बा उतार रहे हैं ऊपर से बता रहे हैं, वो दाल का डब्बा उतार रहे हैं, मर नहीं रहे हैं, वो देखते नहीं कि दाल डब्बा तो सुबह लटकी जा रही है। तो ये मैग्नेटिक फोर्स ऊपर काम करता है। तो अगर टेंशन जीरो हो उसके लिए मैग्नेटिक फोर्स कितना होना चाहिए, एम जी के बराबर होना चाहिए। और मैग्नेटिक फोर्स का फार्मूला बी आई एल, कि उसमें करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। अभी करंट की डायरेक्शन की हम बात नहीं करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर तुम बता रहे हो समझ रहे हो, B I L is equal to M G. पूछ क्या रहा आपसे कि भाई बी कितना एक्ट करें, तो M G upon I L. तो एम बोले तो जीरो कहाँ गया, sixty into ten to power minus three, G बोले तो नाइन पॉइंट एट, आई बोले तो फाइव और एल बोले तो जीरो पॉइंट फोर फाइव। इसको कैलकुलेट करिएगा, इतने टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड आपको करना पड़ेगा। अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किधर है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किधर है, नॉर्मली, अब नॉर्मली लिखा ना, setup normal to the conductor, तो नॉर्मल टू द कंडक्टर अगर ऐसे है और फोर्स, अब इसमें ये नहीं दिया गया ना, नॉर्मल ऐसे है तो फोर्स किधर लगेगा, नीचे लगेगा। अगर फोर्स नीचे लगेगा तो क्या है, टेंशन जीरो हो जाएगा, तो यानी कि ऐसे होना चाहिए ना, तो करंट किधर होनी चाहिए, ए से लेकर के बी की तरफ करंट फ्लो होनी चाहिए, ये करंट की डायरेक्शन होती है। तो this is the first part. इसकी जो वैल्यू मैग्नेटिक फील्ड की आई है वो 0.26 टेस्ला, ये अप्रॉक्स वैल्यू है। अब आप कहेंगे हर जगह तो अप्रॉक्स है आप लिख रहे हो, तो आप निकाल लीजिएगा, बाद में थोड़ा बहुत देखना डेसिमल की इधर उधर हो सकता है। बी पार्ट ये कह रहे हैं कि what will be the total tension in the wire if the direction of the current is reversed keeping the magnetic field same as before, ignore the mass of the, ignore the mass of the wire.
उन्होंने कहा कि अगर हम यहाँ पर, एक सेकेंड देखिए क्या कहा उन्होंने कि भाई डायरेक्शन ऑफ करंट आपने रिवर्स कर दी, डायरेक्शन ऑफ करंट रिवर्स कर दोगे, रिवर्स कर दोगे तो मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन किधर हो जाएगी? मैग्नेटिक फोर्स नीचे काम करने लगेगा ना, मैग्नेटिक फोर्स नीचे ही काम करेगा नहीं ओ, और मैग्नेट इसका मतलब दोनों मिलकर के इसको टेंशन क्रिएट करेंगे, और टेंशन कितना एक्ट कर रहा है? टू टी, दोनों मिला करके, तो two T is equal to F M plus M G. निकाल लीजिए एफ एम की वैल्यू क्या होती है। एक्चुअली एफ एम की वैल्यू एम जी की बिल्कुल निकाल चुके हैं पहले से आप, एफ एम वैल्यू तो वही आएगी जो आपने आई बी एल से बी निकाला है ना। एक मिनट भाई साहब, बी निक-, बी वही अप्लाई हो रहा है, बी थोड़े चेंज किया जा रहा है। आ, मतलब देखा जाए कि एफ एम तो आपने एफ, एफ एम को तो एम जी से ही निकाला है, एफ एम से जो बी निकला है तो आप इसको direct M G two M G कर दीजिए ना। टेंशन टू टी बराबर टू एम जी, तो टी बराबर क्या हो जाएगा? एम जी। ये एक स्ट्रिंग पे टेंशन है। इन्होंने आपसे पूछा है कि what will the total tension in the wires, तो टोटल टेंशन कितना है? टू टी ही निकालना है, यानी आपको क्या निकालना है? टू एम जी निकालना है। टू एम की वैल्यू कितनी है? Sixty into ten power minus three, और जी की वैल्यू है। अब इसमें एक बड़ा कंफ्यूजन वाला वर्ड यूज़ किया गया, इन्होंने कहा कि ignore the mass of the wire. Ignore the mass of the wire mean the hanging wire की बात हो रही है, ठीक है। मतलब ये स्ट्रिंग जो लटकाई गई इतनी मोटी कर दी जब तक उठा ही नहीं पा रहे। अब इसे कुएँ से पानी खींचना है, पानी की बाल्टी बड़ी वजन है, और यहाँ ऐसे ऐसे कुएँ हैं कि जिसमें आप जो रस्सा होता है ना उसी नहीं उठा पाओगे तुम, वो बाल्टी तो छोड़ो जा के, होता मतलब सौ फीट पे पानी है, हैं नहीं वो तब भी इग्नोर है, वो उसकी स्ट्रिंग का मास नहीं दिया तो उसे इग्नोर ही है। अब इन्होंने जानबूझ के दे दिया, वो समझ रहे थे ये भी इग्नोर ना कर दे लड़का, बिकॉज इग्नोरिंग द मास तो M is ignored, so no tension will be there. वो स्ट्रिंग की बात कर रहे थे, नोट करें इसको।